नमस्कार, आप देख रहे हैं बिहार और न्यूज। मैं ओम प्रकाश सिंह कुशवाहा। रोहतास पुलिस द्वारा त्वरित कार्रवाई करते हुए मोटरसाइकिल एवं अन्य सामान लूट की घटना में संलिप्त 4 अपराधकर्मी 2 मोबाइल के साथ 24 घंटे के अंदर रोहतास पुलिस ने किया गिरफ्तार। साथ ही लूटी गई मोटरसाइकिल, पर्स एवं मोबाइल सहित घटना में प्रयुक्त स्कॉर्पियो को भी बरामद किया है। दावथ थाना अंतर्गत दिनांक 26/27/11/2022 की रात्रि में मलियाबाग रोड सोन होटल एवं अंतिमा मैरिज हॉल के बीच अज्ञात अपराधकर्मियों के द्वारा रूपेश चौधरी पिता भगवान चौधरी ग्राम सेमरी थाना दावथ जिला रोहतास को मारपीट कर मोटरसाइकिल एवं अन्य सामान लूट लिया गया था। इस संबंध में दावथ थाना कांड संख्या 262/22 दिनांक 27/11/2022 धारा 392 भारतीय दंड विधान दर्ज किया गया था। आशीष भारती पुलिस अधीक्षक रोहतास के द्वारा तत्काल इस मामले को काफी गंभीरता से लेते हुए घटना में शामिल अपराधकर्मियों की त्वरित गिरफ्तारी एवं लूटी गई मोटरसाइकिल एवं अन्य सामान की शीघ्र बरामदगी के लिए थाना अध्यक्ष दावथ थाना एवं अन्य पुलिस पदाधिकारी व कर्मी का एक विशेष टीम का गठन किया गया था, जिसका मॉनिटरिंग एवं अनुश्रवण स्वयं पुलिस अधीक्षक रोहतास द्वारा किया जा रहा था। इसी क्रम में पारंपरिक अनुसंधान एवं तकनीकी दृष्टिकोण से गठित विशेष टीम के द्वारा त्वरित कार्रवाई करते हुए इस घटना को अंजाम देने वाला अपराधकर्मी सोनू कुमार, पुनीत कुमार उर्फ निरहुआ, संतोष कुमार, पिंटू कुमार पिता ब्रिजकिशोर शाह, सभी ग्राम बरसतपुर थाना पीरो जिला भोजपुर को पुलिस के सहयोग से 2 मोबाइल के साथ गिरफ्तार किया गया है एवं लूटा गया मोटरसाइकिल, पर्स एवं मोबाइल सहित लूट में प्रयुक्त स्कॉर्पियो को भी बरामद किया गया है।
दावथ थाना क्षेत्र अंतर्गत दिनांक 26 एवं 27 नवंबर की रात्रि को मलियाबाग रोड सोन होटल एवं अंतिमा मैरिज हॉल के बीच में अज्ञात अपराधकर्मियों के द्वारा एक व्यक्ति से मारपीट कर मोटरसाइकिल एवं उनका मोबाइल तथा पर्स एवं अन्य सामान लूट लिया गया था। इस संबंध में दावथ थाना कांड संख्या 262/22 दर्ज किया गया था।
इस मामले को काफ़ी गंभीरता से लिया गया तथा इसमें जो भी अपराधकर्मी शामिल हैं उनकी गिरफ्तारी के लिए SHO दावथ के नेतृत्व में एक विशेष टीम का गठन किया गया, जिसके द्वारा घटना की सूचना मिलते ही तुरंत जो भागने की दिशा है उधर वहां पर अपराधियों का पीछा किया गया और इस मामले में अग्रतर कार्रवाई करते हुए 4 अपराधकर्मियों की गिरफ्तारी की गई है, जो कि सभी अपराधकर्मी जो पीरो थाना क्षेत्र के, जो भोजपुर जिला के रहने वाले हैं। और साथ ही साथ घटना में अपराधकर्मियों के द्वारा जो उपयोग किया गया स्कॉर्पियो गाड़ी है उसको भी बरामद किया गया है तथा घटना में लूटा गया मोटरसाइकिल एवं मोबाइल तथा पर्स उसको भी बरामद कर लिया गया है। इस प्रकार से एक काफ़ी संवेदनशील मामले में त्वरित कार्रवाई करते हुए सभी अपराधकर्मियों की गिरफ्तारी कर ली गई है एवं उसमें जो भी सामान लूटा गया था उसकी भी बरामदगी कर ली गई।
आशीष भारती पुलिस अधीक्षक रोहतास के द्वारा तत्काल इस मामले को काफी गंभीरता से लेते हुए घटना में शामिल अपराधकर्मियों की त्वरित गिरफ्तारी एवं लूटी गई मोटरसाइकिल एवं अन्य सामान की शीघ्र बरामदगी के लिए थाना अध्यक्ष दावथ थाना एवं अन्य पुलिस पदाधिकारी व कर्मी का एक विशेष टीम का गठन किया गया था, जिसका मॉनिटरिंग एवं अनुश्रवण स्वयं पुलिस अधीक्षक रोहतास द्वारा किया जा रहा था। इसी क्रम में पारंपरिक अनुसंधान एवं तकनीकी दृष्टिकोण से गठित विशेष टीम के द्वारा त्वरित कार्रवाई करते हुए इस घटना को अंजाम देने वाला अपराधकर्मी सोनू कुमार, पुनीत कुमार उर्फ निरहुआ, संतोष कुमार, पिंटू कुमार पिता ब्रिजकिशोर शाह, सभी ग्राम बरसतपुर थाना पीरो जिला भोजपुर को पुलिस के सहयोग से 2 मोबाइल के साथ गिरफ्तार किया गया है एवं लूटा गया मोटरसाइकिल, पर्स एवं मोबाइल सहित लूट में प्रयुक्त स्कॉर्पियो को भी बरामद किया गया है। उपरोक्त अपराधकर्मियों द्वारा इस कांड में अपनी अपनी संलिप्तता स्वीकार किया गया है। इस संबंध में दावथ थाना कांड संख्या 262/22 दिनांक 27/11/2022 धारा 392 भारतीय दंड विधान दर्ज किया गया था। उक्त का आपराधिक इतिहास पता किया जा रहा है। कांड के सफल उद्भेदन में शामिल पुलिस कर्मियों को पुरस्कृत किया जा रहा है।
दावथ थाना अंतर्गत दिनांक 26 एवं 27 तारीख की रात्रि में एक मोटरसाइकिल सवार व्यक्ति से स्कॉर्पियो सवार अपराधकर्मियों के द्वारा लूटपाट की घटना कारित की गई थी। उसमें 24 घंटे के अंदर चारों अपराधकर्मियों की गिरफ्तारी की गई है। साथ ही साथ लूटा गया मोटरसाइकिल, मोबाइल तथा पर्स को भी बरामद किया गया है। यह काफ़ी अच्छा कार्य किया गया है पुलिस पदाधिकारियों एवं कर्मियों के द्वारा। इसके लिए पूरी टीम को इसमें पुरस्कृत किया गया है।